तो हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे स्किल के बारे में बात करने वाले हैं जो हर एक नॉर्मल इंसान या फिर प्रोग्रामर सबके पास होनी चाहिए। इसको बोलते हैं हम ऑटोमेशन। तो होप इससे तुम्हें पॉसिबिलिटी का बहुत बड़ा दरवाज़ा तुम्हारे लिए ओपन हो जाए और तुम अपने जो टास्क है वो खुद ऑटोमेट करना सीख जाओ। तो यार देखो, यहाँ पे मेरे पास ना एक वेबसाइट में डेटा पड़ा हुआ है बहुत सारा, और मैं इसे यहाँ पे मुझे एक शीट के अंदर इसे रखना है ताकि मैं एक डेटाबेस को बना सकूँ, है ना। तो मैं अब एक एक करके इसे अगर मैं ऐसे कॉपी और ऐसे करके पेस्ट करूँगा तो अप्रॉक्स ये मेरा पूरा दिन ले लेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सारा डेटा है, है ना। तो इतना सारा डेटा करने का मेरे पास टाइम नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, एक ऐसी स्क्रिप्ट लिखूँगा थर्टी लाइंस की, जिससे ये पूरा टास्क बहुत ही आसानी से ऑटोमेट हो जाएगा और मैं ये कर पाऊँगा। तो यार चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले रिक्वायरमेंट देख लेते हैं तुम्हें क्या क्या चाहिए। तो तुम्हें गूगल पे जाना है और सीधा सीधा दो तीन चीज़ें डाउनलोड करनी है। तो पहली चीज़ तुम्हें डाउनलोड करना है पाइथन। पाइथन तुम्हारे सिस्टम में होना चाहिए। पाइथन डाउनलोड पे जाओ, पाइथन डॉट ओ आर जी पे जाओ, वहाँ पे डाउनलोड कर लो। दूसरी चीज़ होनी चाहिए तुम्हारे पास पाईचार्म। पाईचार्म एक कोडिंग एडिटर है और तुम उसे इंस्टॉल कर लो। कम्युनिटी एडिशन इंस्टॉल करना, क्योंकि प्रोफेशनल वाला पेड होता है, ठीक है। कम्युनिटी एडिशन इंस्टॉल कर लिया। अब उसके बाद तुम्हें एक और चीज़ चाहिए, क्रोम ड्राइवर, ठीक है। जब तुम क्रोम ड्राइवर लिखोगे ना तो तुम्हें क्रोमियम की एक वेबसाइट मिलेगी, वहाँ से तुम अपने अकॉर्डिंग, अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग जाके डाउनलोड कर लो। तो मेरा मैक है तो मैंने मैक के लिए डाउनलोड ऑलरेडी कर रखा है। इतना करने के बाद चलो यार इस टास्क को ऑटोमेट करते हैं। तो अब देखो मैं आ गया हूँ अपने एक डेवलपमेंट फोल्डर में और यहाँ पे मैं एक नया सा वो बनाता हूँ फोल्डर, ठीक है। तो मैं इस फोल्डर का नाम देता हूँ ऑटोमेशन और इसे मैं ओपन कर लेता हूँ पाईचार्म के साथ, राइट। पाईचार्म के साथ मैंने ये फोल्डर ओपन कर लिया है और ये थोड़ा सा टाइम ले लेता है। तब तक हम अपने फेवरेट कैरेक्टर ज़ेनित्सु को देख लेते हैं, क्योंकि इसी से इंस्पिरेशन मिली है, क्योंकि ये बंदा जो है सोते सोते बंदों को मारता है। तो अगर तुम ज़ेनित्सु को नहीं जानते तो जाके डीमन स्लेयर देखो यार। <laughs> तो चलो, तो हमारा फोल्डर अब ओपन हो चुका है और ओपन होने के बाद तुम्हें कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा, क्योंकि पाईचार्म क्या करता है, खुद ही एक नई फाइल क्रिएट कर देता है। तो इस फाइल को मैं अभी क्या करता हूँ, इस सारे जो भी इसके अंदर लिखा हुआ है उसे डिलीट कर देता हूँ और अपना जो ड्राइवर है, वेब ड्राइवर, मैं उसे यहाँ पे लेके आ जाता हूँ। तो मैंने डाउनलोड्स के अंदर उसे डाउनलोड किया था। जिप फाइल होती है तो जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेना, मैंने एक्सट्रैक्ट कर लिया और उसके बाद क्रोम ड्राइवर को उठा के ऑटोमेशन वाला जो मैंने फोल्डर बनाया उसमें जाके मैं मूव कर देता हूँ। दैट्स इट. अब उसके बाद तुम्हें कुछ लाइब्रेरीज़ को पहले वो करना होगा, इंस्टॉल करना होगा। तो सबसे पहले आप सीधा लिखो इंपोर्ट सेलेनियम। तो हम इस ट्यूटोरियल में सेलेनियम का यूज़ कर सकते हैं। सेलेनियम बेसिकली ऑटोमेशन के लिए यूज़ होती है, ड्राइवर्स, वेब ड्राइवर्स और किसी भी वेबसाइट से इंटरेक्ट करने के लिए यूज़ होती है। वो तुम धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। तो इंपोर्ट सेलेनियम लिखोगे और उसके बाद एक और चीज़ हम लिखने वाले हैं फ्रॉम From Selenium import web driver, ठीक है। तो वेब ड्राइवर भी इंपोर्ट हो चुका है। अब देखो यहाँ पे अगर तुम यहाँ पे इसके कभी-कभी क्या होगा ना, तुम्हारे सिस्टम के अंदर यहाँ पे सेलेनियम के नीचे रेड लाइन आएगी, तो रेड लाइन का मतलब है वो लाइब्रेरी जो है अवेलेबल नहीं है, तो तुम्हें लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो सीधा सीधा क्या करना है, आपको अपना टर्मिनल ओपन करना है। यहाँ पे नीचे से जाओगे तो तुम्हें टर्मिनल का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे लिखना पिप थ्री इंस्टॉल सेलेनियम, ठीक है। इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं क्योंकि ये ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है तो इसलिए मेरे पास कोई भी एरर नहीं आ रहा, बट हो सकता है तुम्हारे सिस्टम में एरर आए, तो इसलिए pip three install selenium run कर लेना, ठीक है। अब इतना करने के बाद हमने दोनों चीज़ें कर लिया है। अब मैं सीधा सीधा अपने जो क्रोम ड्राइवर है उसे लोड करने वाला हूँ। तो मैं एक वेरिएबल बनाने वाला हूँ, driver is equal to web driver dot Chrome. अब क्रोम के अंदर ब्रैकेट में मैं लिखने वाला हूँ एग्जीक्यूटेबल पाथ, और जो मेरा क्रोम ड्राइवर का पाथ है वो मैं लिख देने वाला हूँ क्रोम ड्राइवर, ठीक है। इतना लिखने के बाद हमारा क्रोम ड्राइवर लोड हो चुका है। अब मैं ड्राइवर को बोलता हूँ डॉट गेट, जो भी हमारा यूआरएल है उसे मैं यहाँ पे जाके पेस्ट करता हूँ जिस भी साइट से मुझे डेटा निकालना है। तो मेरा वेबसाइट है ये रहा, हम्म, हम्म। तो हमारी वेबसाइट ये है, तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और अपने प्रोग्राम में जाके पेस्ट कर देता हूँ। इतना करने के बाद एक बार रन करके देख लेते हैं, और लास्ट में मैं यहाँ पे टाइम स्लीप लगा देता हूँ। अब टाइम स्लीप क्या होता है, प्रोग्राम को थोड़ी देर रोक देता है, तो रोकना ज़रूरी है, नहीं तो ये अपने आप ही बंद हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे किया और इसे रन किया। रन करने के बाद देखो एक विंडो ओपन हुई है क्रोम की, और यहाँ पे हमें डेटा दिख रहा है, ठीक है। तो ये डेटा हमारी वेबसाइट लोड हो चुकी है क्रोम ड्राइवर के अंदर। अब हमें ये डेटा चाहिए, ठीक है। तो सीधा सीधा हमें जो डेटा चाहिए वो देख लेते हैं। जैसे डिपार्टमेंट का नाम चाहिए, सर्विस क्या है वो चाहिए, लोकेशन चाहिए, और मुझे अप्रॉक्स वैल्यू है ये इसका वेरिएबल चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बनाता हूँ अपने प्रोग्राम के अंदर जिसका नाम है department, department name. Department name लिखा। अब डिपार्टमेंट नेम कैसे मिलेगा, तो यहाँ पे तो मैं लिखना पड़ेगा, ड्राइवर को बोलना पड़ेगा ड्राइवर डॉट फाइंड एलिमेंट, ठीक है। अब फाइंड एलिमेंट हमने किया। अब फाइंड एलिमेंट देखो हमारा क्रोम ड्राइवर कहाँ है, क्लोज हो गया, ओके फाइन। तो मैं अपने जो ओरिजिनल ब्राउज़र है उसमें जाता हूँ, यहाँ पे देखो। अब देखो जितने भी एलिमेंट्स होते हैं ना किसी भी वेबसाइट के अंदर, उनका कुछ ना कुछ पाथ होता है। तो यहाँ पे मैं इस पर राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करूँगा, और इंस्पेक्ट करते ही ये जो होवर वाला बटन है इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से मुझे ये एलिमेंट दिख जाएगा। ये एलिमेंट मेरा ये है, तो यहाँ पर राइट क्लिक करके कॉपी पे जाऊँगा, कॉपी फुल एक्स पाथ। तो जब मैं ऐसा करूँगा तो मेरे पास पूरा जो एलिमेंट का पाथ है वो कॉपी होके आ चुका है। अब बाय ठीक है। अब देखो बाय एक्स पाथ का मतलब है, अब बाय को तुम्हें इंपोर्ट करना पड़ेगा पड़ेगा तो तुम्हें यहाँ पे जाके इंपोर्ट कर लेना है। सॉरी, तो बाय के बाय के नीचे तुम्हें एक रेड लाइन से दिख रही है, तो तुम्हें राइट उसके ऊपर होवर करना है और होवर करने के बाद तुम्हें दिख जाएगा, इसे इंपोर्ट कर लो। तो यहाँ पे जो हमने, हमें पाईचार्म ने बोला भाई देखो इसे इंपोर्ट करना पड़ेगा क्योंकि ये मुझे नहीं मिल रहा है, तो हमने उसे इंपोर्ट कर लिया है। और उसके बाद यहाँ पे हमें वो जो पाथ है जो हमने कॉपी किया उसे पेस्ट कर देना है। अब ये चेक करने के लिए अब देखो हमें उसका सिर्फ टेक्स्ट पार्ट चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे हम टेक्स्ट, ठीक है, डॉट टेक्स्ट। लिखने के बाद अब इसे ज़रा प्रिंट करके देख लेते हैं क्या वो डिपार्टमेंट के करेक्ट हमारे पास आया है कि नहीं। तो मैंने इसे प्रिंट करके रन किया और रन करने के बाद मुझे अपने कंसोल में शो होगा थोड़ी देर में, क्योंकि हमने टाइम स्लिप लगा के इस टाइम स्लिप को हटा देता हूँ मैं थोड़ी देर में। तो यहाँ पे एक एरर था तो उसे एक्स पाथ को हमें कैप्स में देना पड़ेगा पूरा, मैंने इसे स्मॉल्स में दे दिया था, तो एक्स पाथ दे दिया और इसमें टाइम स्लिप को हटा देता हूँ और इसे फिर से रन करते हैं। तो ये रन हुआ, रन हुआ, रन हुआ और देखो डिपार्टमेंट का नाम हमें यहाँ पे प्रिंट होके आ चुका है। तो हमारे पास डिपार्टमेंट का नेम आ चुका है। अब जो जो डिटेल चाहिए वो वो हम कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे अब नेक्स्ट सर्विसेज चाहिए, तो सर्विसेज के लिए भी आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना है, कॉपी एक्स पाथ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपने पाईचार्म में जाता हूँ और लिख देता हूँ सर्विसेज बाकी लोकेशन के लिए भी आप सेम ऐसे ही कर लो, find element by X path और इसके अंदर मैं उस फाइल का पाथ दे देता हूँ। तो ठीक है, यहाँ पे मेरे को लोकेशन चाहिए, तो लोकेशन का यहाँ पे राइट क्लिक करके तो यहाँ पे हमें ये मिल गया, इसे कॉपी फुल एक्स पाथ, ठीक है, तो अभी मैंने सारे के सारे पार्ट जो है, जो जो मुझे डिटेल चाहिए उस वेबसाइट से मैंने उनका एक्सपाथ कॉपी करके निकाल लिया है। अब मैंने एक बार सबको एक एक बार प्रिंट करके देख लेता हूँ। तो कमांड डी से हम इसे कॉपी कर सकते हैं पूरी लाइन, और डिपार्टमेंट नेम को हटाते हैं और यहाँ लिखते हैं सर्विसेज, और यहाँ लिखते हैं लोकेशन, और यहाँ लिखते हैं अप्रॉक्स वैल्यू। ठीक है, अब ये जो तीन सारी डिटेल थी वो ना हमने स्क्रैप कर लिया है। एक बार रन करते हैं और देखते हैं टर्मिनल में ये हमारे पास प्रिंट होके आया है कि नहीं। तो ये जी हाँ, जो भी डिटेल हमें चाहिए वो सारी यहाँ पे प्रिंट हो चुकी है, department name, services, location and जो अप्रॉक्स वैल्यू है वो। अब देखो ये तो था, अब ये हुआ हमारा फर्स्ट जो एलिमेंट था उसके लिए, लाइक जो फर्स्ट एलिमेंट था। बट ऐसे हमारे पास टोटल 180 और 190 एलिमेंट्स हैं। तो उसे उसके लिए तुम्हें एक लूप लगाना पड़ेगा जो कि हर एक सिंगल एलिमेंट के लिए जाए। ठीक है, बट एक कैच है इसके अंदर, जितने भी एलिमेंट्स हैं उनका पार्ट डिफरेंट है। ये नॉर्दर्न रेलवे का पार्ट अब थोड़ा सा डिफरेंट होगा फर्स्ट पुराने वाले से, पुराने वाले के डिफरेंट में। तो मैं यहाँ पे ध्यान देना, इस लॉजिक पे ध्यान देना। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे एक लूप लगा देता हूँ डिपार्टमेंट नेम से पहले, फॉर I in range. अब जितने भी एलिमेंट है उन एलिमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मेरे 177 एलिमेंट है, तो मैं यहाँ 1 से लेके 180 तक मैं इसे लगा देता हूँ। ठीक है, अब पाइथन एक यहाँ पे टैब दे देता हूँ। ठीक है, तो अब ये सारा कंटेंट जो फॉर लूप के अंदर आ गया। ठीक है, तो यहाँ पे तुम एक बार नोटिस करो, अब जितने भी पाथ है ना वहाँ पे लिस्ट जो आइटम है, लिस्ट वन, यहाँ पे सब कुछ गिवन है। तो लिस्ट वन के अंदर जो पहला एलिमेंट है और लिस्ट टू के अंदर जो दूसरा पार्ट पार्ट है। ठीक है, अब मतलब यहाँ पे अगर मैं लिस्ट टू कर दूँ तो इस पे इसको मैं गेट कर सकता हूँ, अगर इसको लिस्ट थ्री कर दूँ तो इसको गेट कर सकता हूँ, लिस्ट फोर कर दूँ तो इसको गेट कर सकता हूँ। तो इनका पाथ जो है चेंज करना पड़ेगा, वो हम डायनेमिकली करेंगे। कैसे, देखो यहाँ पे हमारे फोर फोर लूप आ चुका है, वन से एट वन एटी तक जाएगा। तो जब फर्स्ट टाइम चलेगा तो आई की वैल्यू वन होगी। ठीक है, तो यहाँ पे मैं जाके क्या करूँगा, अब यहाँ पे मैं इस वन की वैल्यू को चेंज कर दूँगा यूजिंग, अब मैं कॉन्कैटिनेशन यूज़ कर रहा हूँ स्ट्रिंग्स का, तो जो हमारे आई है उसे एस टी आर में कन्वर्ट करूँगा और यहाँ पे जाके आई लिख दूँगा। तब क्या होगा, आई की वैल्यू वन आएगी और ये पूरा पार्ट बनाएगी। ठीक है, तो वैसे ही सेम नीचे के लिए भी मैं यही करने वाला हूँ, S T R I fine, same यहाँ पे भी मैं यही करने वाला हूँ।
S T R I, ठीक है। और लास्ट वाले के लिए भी मैं यही करने वाला हूँ। तो हमारे कंटेंट बिल्कुल हो चुका है रेडी। अब एक बार इसे रन कर लेते हैं, देखते हैं सारे एलिमेंट्स मेरे पास आ रहे हैं या नहीं। तो मैंने अपने टर्मिनल में देखा और देखो टर्मिनल में तुम्हें दिखेगा सबको। देखो सारे के सारे जो डेटा है वो डेटा हम स्क्रैप कर चुके हैं सक्सेसफुली। तो देखो सारा का सारा हमारा डेटा हमारे पास आ चुका है। अब हमें क्या करना है, इसमें शीट्स में एंट्री करनी है। तो शीट्स के लिए मैं गूगल शीट्स को यूज़ करने वाला हूँ और गूगल शीट्स या फिर आप गूगल की कोई सी भी सर्विसेज यूज़ करना चाहते हैं अपने प्रोग्राम में तो आपको गूगल क्लाउड कंसोल पे अपना एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं गूगल पे जाकर लिखता हूँ गूगल क्लाउड कंसोल, हाँ गूगल क्लाउड कंसोल। अब यहाँ पे जाके मैं जो भी एपीआई यूज़ करना चाहता हूँ उससे मुझे इनेबल करना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे अपना एक, यहाँ पे ऊपर टॉप में जाके आप जब क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे प्रोजेक्ट मिलेंगे। तो आपको एक न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर लेना है और क्योंकि मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट बना रखे तो आपको एक, आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और वो प्रोजेक्ट को सेलेक्ट करना है। तो मेरा प्रोजेक्ट ऑलरेडी सेलेक्टेड है। तो सेलेक्ट करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा तुम्हें। तो यहाँ पे तुम्हें A P I and services पे क्लिक करना है। A P I and services पे क्लिक करने के बाद तो तुम्हें enable A P I and services पे क्लिक करना है। तो जब A P I and services पे क्लिक कर लोगे तो तुम्हें यहाँ पे बहुत सारी गूगल की ए पी आईज़ मिलेगी, तो इन सबको तुम यूज़ कर सकते हो। तो बस इस प्रोजेक्ट के लिए हमें एक गूगल शीट्स का ए पी आई यूज़ करना है। तो गूगल शीट्स यहाँ पे सर्च कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे वो ए पी आई मिल जाएगी और ए पी आई पे क्लिक करो और यहाँ पे इनेबल का बटन तुम्हें मिलेगा, उसे इनेबल कर लो। मैंने, मैंने ऑलरेडी इनेबल कर रखा है, इसलिए मेरे पास मैनेज का बटन आ रहा है। सेम सिमिलरली तुम्हें एक गूगल ड्राइव भी यूज़, गूगल ड्राइव भी यूज़ करना है, क्योंकि जितना भी डेटा स्टोर होता है ना गूगल ड्राइव में जाके स्टोर होता है, गूगल शीट्स, गूगल डॉक्स जितना भी होता है, तो गूगल ड्राइव का एपीआई भी तुम्हें ज़रूरी है। तो गूगल ड्राइव पे भी इनेबल कर लो और इसे मैनेज, मैनेज में आ रहा है क्योंकि ठीक है। इतना करने के बाद आपको अपने यहाँ पे जाना है और यहाँ पे ए पी एन सर्विस के अंदर क्रेडेंशियल्स पे जाना है, ठीक है। तो क्रेडेंशियल्स के अंदर आपको क्रिएट क्रेडेंशियल्स पे यूज़ करना है। क्रिएट क्रेडेंशियल्स जब आप क्लिक करोगे तो आपको सर्विस अकाउंट पे क्लिक करना है, क्योंकि आप सर्विस अकाउंट को यूज़ करने वाले हो, ठीक है। तो सर्विस अकाउंट पे क्लिक करोगे और अपने कोई सा भी प्रोजेक्ट का नाम दे दो, जैसे मैं शीट का प्रोजेक्ट का नाम देता हूँ और क्रिएट एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। बाकी सारे ऑप्शनल फील्ड्स हैं तो इसे इन्हें छोड़ देना है। और नेक्स्ट जब आप जाओगे तो यहाँ पे तुम्हें वो अकाउंट मिल जाएगा। तो शीट्स का ना, जो नाम है यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पे कीज़ पे जाऊँगा और कीज़ पे जाऊँगा ऐड अ की और क्रिएट अ न्यू की। तो क्रिएट अ न्यू की पे जाकर क्लिक करूँगा तो जेसन का तुम्हें ऑप्शन मिलेगा, जेसन पे क्रिएट कर लो तो ये जो कीज़ है तुम्हारे लिए क्रिएट हो जाएगी और डाउनलोड भी हो जाएगी। अब ये जो डाउनलोडेड फाइल है इसे मैं जाके सीधा सीधा अपने जो पाइथन है उसमें जाके स्टोर कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं इसे डाउनलोड्स में खोल लेता हूँ, डाउनलोड्स, और जो जेसन फाइल है उसे जाके मैं इसे यहाँ पे अपने जो फोल्डर है उसके अंदर डाल देता हूँ, रिफ्लेक्ट। ठीक है, इसका मैं रीनेम कर देता हूँ और रीनेम करके इसको मैं एक छोटा सा नाम दे देता हूँ, रीनेम ऑथ। ठीक है, ऑथेंटिकेशन के लिए तो इसको मैंने ऑथ नाम दे दिया। अब इतना हमारा पार्ट कंप्लीट हो चुका है क्लाउड का, क्लाउड कंसोल वाला। अब आते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर और यहाँ पे थोड़ा सा प्रोग्राम करते हैं। तो यार देखो, सबसे पहले आपको टॉप पे जाना है और कुछ लाइब्रेरीज़ को इंस्टॉल करना है। जैसे मैं यूज़ करने वाला हूँ from auth to client, auth to client में यूज़ करने वाला हूँ library dot service account import service account credentials, ये इंपोर्ट कर लिया मैंने। अब तुम्हें पहले ही बताया था, अगर तुम्हें ये रेड लाइन में आ रहा है तो आपको पिप थ्री करके टर्मिनल में pip three, pip three install auth to client लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो जब आप ऐसा कर दोगे तो ये लाइब्रेरी जो है इंस्टॉल हो जाएगी। मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। और तीसरी यूज़ करनी पड़ेगी, आप नेक्स्ट जो लाइब्रेरी हम यूज़ करेंगे वो यूज़ करेंगे इंपोर्ट जी एस स्प्रेड। ठीक है, ये गूगल शीट की ऑफिशियल लाइब्रेरी है, तो इसे भी pip three install G S spread. ठीक है, तो ये इंस्टॉल कर ले, इंस्टॉल हो जाएगा। फाइन। तो अब हमारा बेसिक सेटअप कंप्लीट हो चुका है, हमारा डेटा भी यहाँ पे, हमें बस शीट में एंट्री करनी है। तो शीट में एंट्री के लिए थोड़ा सा हमें कोड अब, अब शीट्स को इनिशियलाइज कराना पड़ेगा। तो शीट्स को इनिशियलाइज कराने के लिए मैं डेटा जो हमने जहाँ पे डेटा निकाला है उससे पहले मैं शीट्स को इनिशियलाइज करा दूँगा। तो तुम्हें जब गूगल का कोई भी एपीआई यूज़ करते हो आपको, आपको स्कोप्स को डिफाइन करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे स्कोप्स को डिफाइन कर देता हूँ और स्कोप्स के अंदर मैं दोनों ए पी आईज़ का नाम लिख देता हूँ। तो दोनों ए पी आईज़ के S T T P S W W dot Google Google A P Is dot com slash auth slash spreadsheets, ठीक है। स्प्रेडशीट्स लिख लिया। अब सिमिलरली मैं लाइन को नीचे कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे स्प्रेडशीट्स की जगह ड्राइव यूज़ कर क्योंकि हम ये दोनों स्कोप्स को यूज़ करने वाले हैं। फाइन। अब इतना करने के बाद हमें एक क्रेडेंशियल्स का वेरिएबल बनाना पड़ेगा और ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा। Credentials is equal to service account dot from JSON key file name, क्योंकि हमारा जेसन फाइल है तो वहाँ पे हम लोग क्रेडेंशियल्स को डिफाइन कर देंगे। तो उस जेसन फाइल का नाम है और डॉट जेसन, तो हमने ये क्रेडेंशियल्स इसके अंदर डिफाइन कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद file is equal to g spread dot authorize करना पड़ेगा हमें। ऑथराइज करने के लिए क्रेडेंशियल्स हमें देने पड़ेंगे और हमारे क्रेडेंशियल्स किसमें स्टोर्ड है, क्रेडेंशियल्स वेरिएबल में स्टोर्ड है, तो हमने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। अब यहाँ पे तुम्हें शीट, एक शीट सेलेक्ट करेंगे, फाइल ओपन, और उस शीट्स का नाम देना पड़ेगा। अब शीट का नाम क्या है, शीट का नाम मैंने डेटा दे रखा है यहाँ पे, तो डेटा हमारा नाम सेलेक्ट हो गया, ठीक है। उससे पहले आपको ये फाइल ना शेयर करनी पड़ेगी। एक चीज़ का ध्यान रखना, जब आप गूगल शीट्स को यूज़ करने पड़ेंगे, कर रहे होंगे, तो आपको वो फाइल शेयर करनी है, ठीक है। शेयर पे क्लिक करोगे तो तुम्हें किस पे शेयर करनी है, जो भी आपने यहाँ पे बनाया होगा सर्विस अकाउंट्स में, जो भी ईमेल आईडी जनरेट होगी उसे आपको शेयर कर देना है। तो जैसे मैं ये वाली ईमेल आईडी है, इसे कॉपी करके गूगल शीट्स में जाके यहाँ पे जाके मैं शेयर कर देता हूँ, ठीक है, और इसे एडिटर एक्सेस दे देता हूँ, सेंड। तो वो फाइल जाके उस, उस ईमेल आईडी पे शेयर होगी। अब वो फाइल वो एक्सेस कर सकता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आते हैं वापस और उस फाइल का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं और अपनी शीट सेलेक्ट कर लेते हैं। शीट में से हमको शीट वन पे डेटा एंट्री करनी है, ठीक है। अब शीट वन हम सेलेक्ट कर चुके हैं क्योंकि यहाँ पे हमारी फाइल जो है शीट वन नाम से थी। शीट वन करने के बाद ठीक है, तो हमारी फाइल सेलेक्ट हो चुकी है, सब कुछ हमारा सब कुछ रेडी है। अब हम क्या करेंगे, अब हम शीट एंट्री करने वाले हैं। अब देखो हमें शीट का ना एड्रेस देखना पड़ेगा। यहाँ पे ए जो ये फर्स्ट एड्रेस है, ये ए टू एड्रेस है, ए टू जो सर्विसेज वाला कॉलम है बी टू है, जो थर्ड वाला कॉलम है सी टू है, और जो लास्ट वाला है डी टू है, है ना। तो हमें ये सबसे पहले इसको अपडेट करना, तो sheet dot update a cell हम लिखेंगे और उसके बाद उस एड्रेस दे देंगे। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ ए टू, फिर ऐसे ही sheet dot update cell cell और इसका दे देता हूँ बी टू। सिमिलरली डी टू भी हो सी टू भी होगा और डी टू भी होगा, ठीक है। अब हमारा ये एड्रेस बिल्कुल ठीक है और जब हम इसे रन करेंगे तो देखना क्या होगा। रन किया, अभी तक फ़िलहाल कोई एरर नहीं है। हमारा ये ओपन हुआ, सारा डेटा स्क्रैप हुआ, फाइन। अब यहाँ पे एक आर्ग्यूमेंट हमें ए टू के अंदर क्या अपडेट करना वो तो मैंने दिया ही नहीं, तो यहाँ पे मुझे डिपार्टमेंट नेम करना है, बी टू के अंदर मुझे सर्विसेज करना है, कौन वाले के सर्विसेज, लास्ट वाले में मुझे लोकेशन करना है और इसमें अप्रॉक्स वैल्यू, ठीक है। तो ये सारे आर्ग्यूमेंट्स दे दिए मैंने। अब इसे दोबारा रन करते हैं, देखते हैं ये चलता है कि नहीं। तो हमारे फाइन फाइल ओपन हो गई, सारे डेटा मैं कैप्चर कर चुका हूँ। अब शीट एंट्री की बारी आई है, तो शीट एंट्री भी देख लेते हो रही है नहीं। तो देखो शीट एंट्री हो रही है, बट एक प्रॉब्लम आ गई है, सेम सेम ही एड्रेस पे सारा डेटा अपडेट हो रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए, राइट। देखो हो तो रहा है, अपने आप ही डेटा चेंज हो रहा है, बट सेम ही एड्रेस पे हो रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे जो एड्रेस है वो सेम ही डाल दिया है, ठीक है। तो एड्रेस जो होना है वो बढ़ बढ़ने चाहिए, है ना। तो यहाँ पे हम एड्रेस डिफाइन करेंगे। अब वो कैसे करेंगे, यहाँ पे हम प्लस करके एस टी आर आई कर देंगे, ठीक है। अब जो भी आई की वैल्यू होगी वो चेंज होती रहेगी। आई प्लस वन करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि आई की जब वन वैल्यू होती है तो इसकी टू वैल्यू होती है। Plus S T R I plus two plus S T R I plus three, sorry two ही रहेगा, यहाँ पे भी वन रहेगा, यहाँ पे भी वन रहेगा, और डी टू में भी आई प्लस वन रहेगा। फाइन। तो सब कुछ हमारा कोड का पूरा सेटअप कंप्लीट है। अब इसे रन कर देते हैं। यहाँ पे किया रन, अपने गूगल शीट्स को ओपन कर लेते हैं, देखते हैं होता है या नहीं। तो हमारा प्रोग्राम रन हो चुका है, डेटा भी सारा हमारा आ चुका है और यहाँ पे हम लोग देखते हैं ये रन हो, ठीक है। तो हमारी शीट एंट्री स्टार्ट हो चुकी है और तुम अब देख सकते हो कि हमारा डेटा कितना फास्ट एंटर हो रहा है। तो थोड़ा सा ही मेहनत करनी पड़ी और हमारा अब हम आराम से जाके सो सकते हैं और हमारा डेटा अपना एंटर होता रहेगा। तो इसी तरीके से तुम कुछ भी ऑटोमेट कर सकते हो, कोई सा भी सिंपल टास्क ऑटोमेट कर सकते हो, चाहे तुम्हें स्टूडेंट्स को एनरोल करना हो या फिर कोई मेल सेंड करना हो किसी मेल के ऊपर, या फिर कोई सा भी टास्क तुम ऑटोमेट कर सकते हो using Python, using this method. और ये एक छोटा सा बेसिक सा ट्यूटोरियल था तो ऑटोमेशंस के ऊपर कि कैसे तुम अपने डेली के टास्क ऑटोमेट कर सकते हो। तो अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई तो शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और वीडियो का टारगेट रखते हैं 500 लाइक्स, और शेयर करो उस फ्रेंड को जिसे ज़रूरत है इस चीज़ की। तो चलो, this is developer Rahul signing off, thanks for watching. और सोर्स कोड तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Bye bye.